प्रलय आने वाला है दोस्तों। I mean to से भाई मेरे, मैं एक बात ज़रूर कहूँगा, बड़े मियाँ छोटे मियाँ का टीज़र देखने के बाद मेरे पास वर्ड्स ही नहीं है अब यार। भाई एक बात बता रहा हूँ, इन्होंने टीज़र में कुछ भी नहीं दिखाया, लेकिन एक बात बहुत तगड़ी दिखाई है भाई, विलन है खतरनाक। वो रोबोट्स, मैंने पहले भी बोला था ना कि वो स्टोरी कुछ ऐसी होने वाली है भाई। एक आर्टिकल बहुत कुछ साल पहले आया था देखो, जहाँ पे ये बोला गया था कि अगर कभी अगला वॉर वगैरह होता है तो वो रोबोट्स के थ्रू हो सकता है। तो भाई इन्होंने बहुत दूर की सोच के बनाई हुई फिल्म है, मेरे पास वर्ड्स नहीं है, सैल्यूट। और एक बात हमेशा याद रखो, इन्होंने क्या किया है, बहुत अच्छी तरीके से इस टीज़र को रखा है, ज़्यादा कुछ नहीं दिखाया, लेकिन अगर हम ध्यान से टीज़र देखेंगे ना, ऐसे कितने तो सीन्स दिखाए हैं जिसमें एक्शन है, कितने तो सीन्स। और वो आप, आप अगर टाइगर और अक्षय को देखोगे, उनके जो क्लॉथ्स है वो हर बार चेंज है, मतलब समझ रहे हो, बहुत सारा एक्शन से भरपूर ये फिल्म है। मास ऑडियंस फिल्म, मतलब बोलते हैं ना कि पागल हो जाएगी, क्रेजी होने वाली है मेरे भाई। और एक बात ज़रूर कहूँगा यार, यहाँ पे special mention to Tiger Shroff, ये सच्चे दिल से बोल रहा हूँ, टाइगर श्रॉफ इतने ज़्यादा इम्प्रूव, I mean देखो, एज मैं एक्टिंग की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, टाइगर के एक्शन की नहीं। इस बार वो जो डायलॉग है ना वॉर के बाद, मैं बार बार बोल रहा था कि वॉर के बाद टाइगर कर क्या रहा है यार, कौन सी फिल्म है, कुछ भी मतलब चल रहा है लाइफ में, लेकिन वॉर, क्योंकि वो बागी थ्री अच्छा नहीं गई थी, बाद में हीरोपंती टू, अभी रिसेंटली गणपत, ये नहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे हम। हम हमेशा टाइगर को जब से उसने अपनी एक्टिंग में सच में इम्प्रूवमेंट दिखाई है वो थी वॉर, और उसके बाद सच में बड़े मियाँ छोटे मियाँ टाइगर के एक्टिंग की भी बात होगी। अक्षय की भाई एक्टिंग एक्शन वो सब कुछ बेस्ट है, लेकिन टाइगर को लोग बोलते थे ना अपने आप को प्रूव करने की ज़रूरत है, उसने वॉर में ऑलरेडी प्रूव किया है। और यहाँ पे डेफिनेटली वो बोलते हैं ना कि प्रूफ तो ऑलरेडी किया है, यहाँ पे उसको अच्छे से यूज़ किया है अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ को। मैं एक बात बोलूँगा, तीस साल से शायद अक्षय कुमार के फैंस इस टाइप के हाइप को, इस टाइप के मूवी के लिए तरस रहे थे जो इनको मिल गई। और BMCM का पार्ट टू भी आने वाला है, सुना है, मतलब ये फ्रेंचाइजी बनेगी। ये फिल्म ऐसी बनेगी ना कि भाई सिर्फ अक्षय कुमार टाइगर श्रॉफ के फैंस के लिए नहीं, ये भारत की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म बनेगी। और दूसरी बात ये भी है कि एक्शन क्या है, बॉलीवुड को रियल एक्शन क्या होता है ये दिखाएंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये भी है कि अली अब्बास ज़फ़र बार बार BMCM के ही अब पार्ट्स बनाते रहेंगे। इतना एक सक्सेसफुल फ्रेंचाइजी मिल गई है, ये फ्रेंचाइजी फिल्म है सुना है। बेहतरीन टीज़र था मेरे भाई, और जिस तरीके से वो रोबोट्स वगैरह दिखाए भाई, वो जो पृथ्वीराज का कैरेक्टर है वो इतना सनकी पागल रहने वाला है ना, कौन रोकेगा मुझे, तब ये दो आ जाते हैं।
मज़ा आया भाई, जैसा एक्सपेक्ट किया था वैसा ही टीज़र है, इससे ज़्यादा मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, एकदम परफेक्ट दिखा। मैं तो चाहता ही था कि अब टीज़र ना ऐसा ही दिखाना कि जिसमें ज़्यादा कुछ पता ही ना चले, वो बेहतरीन है। वरना कभी-कभी कुछ फिल्में टीज़र में ही बहुत कुछ दिखा देते हैं, गलत रहता है। भोला का जब टीज़र टू आया था ना, उन लोगों ने लगभग पूरी फिल्म दिखा दी थी, थोड़ा सा गलत था वो चीज़। तो टीज़र बहुत इंपॉर्टेंट रहता है एंड इन लोगों ने टीज़र इतना बेहतरीन दिखाया है ना कि it's like कि यही रहता है टीज़र, यही रहता है, क्योंकि फर्स्ट लुक से बाद में जो कुछ आता है वो टीज़र रहता है। This is not a trailer. मज़ा आ गया देख के। और ये अच्छा लगा कि इन लोगों ने एक्टर्स और विलन को दिखाया, एक्ट्रेसेस का कुछ इसमें ये नहीं किया है इन लोगों ने जिक्र। मज़ा आ गया। आपको कैसा लगा भाई? फाइव आउट ऑफ फाइव, मैं तो बोल रहा हूँ पाँच में से दस नंबर ले लो एक्स्ट्रा वाले। मज़ा आ गया। और इसका डेफिनेटली मैं रिव्यू करने वाला हूँ, मतलब लाइव रिएक्शन हम बात करेंगे, शाम को मैं लाइव आऊँगा, उसके बारे में पूरा डिटेल चर्चा करेंगे फिर, तो ज़रूर देखिए ये। और ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो जो ओल्ड वाला चैनल है वो अभी पेंडिंग में है, उसका रिव्यू में चल रहा है, तो एट प्रेजेंट मैं यहीं पे सारे वीडियो डालने वाला हूँ। तो शाम को लाइव भी मैं यहीं पे आने वाला हूँ और लाइव हम टीज़र के बारे में आपका एक्सपीरियंस शेयर करना मेरे साथ, मैं भी करूँगा। हाँ, अब एक्सपेक्टेशंस, प्रेडिक्शंस वगैरह हम कर पाएंगे, क्योंकि टीज़र लोगों को एकदम भाई मतलब बोलते हैं ना कि एक तरीके से लग गया भाई, एकदम मज़ा आ गया। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, शाम को डेफिनेटली लाइव भी बात करूँगा मैं उसके बारे में। ओके, जय हिंद।